चैप्टर नंबर अट्ठारह, कुछ ही चैप्टर बचे हैं, इंपॉर्टेंट है, देखना यहाँ पे। आ, क्या है, ऐसे भी होते हैं घर, ये इंपॉर्टेंट है यार, हमेशा एक क्वेश्चन तो आता ही आता है, एक या दो आ सकते हैं इससे। भूपेन एक बच्चा है, वो कह रहा है कि मैं असम के मोलन गांव से आया हूँ, हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर जो हैं ज़मीन के दस से पंद्रह फुट ऊपर बने होते हैं। इन्हें जो है मजबूत बांस के खंभों पर बनाते हैं, यह घर अंदर से भी लकड़ी के ही बने होते हैं। देखो सीधी सी बात है, वहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है इसलिए बांस आसानी से अवेलेबल है, लकड़ी आसानी से अवेलेबल है, बारिश होती है तो पानी भर जाता है, तो क्या है भाई, लकड़ी ऊपर खंभे बना लिया, खंभे के ऊपर घर बना लिया, ये देखो खंभे खड़े हैं, यहाँ पे आपका लकड़ी का घर बना हुआ है, ठीक, क्योंकि जो ये चीज़ें आसानी से अवेलेबल हैं, ठीक, और सीढ़ी लगी होती है यहाँ पे ऊपर जाने के लिए, सीढ़ी लगी होती है, खत्म बात। भूपेन हो गया। चमेली, वो भी एक लड़की है कोई, आ, मैं मनाली से आई हूँ, जो एक पहाड़ी इलाका है। मनाली एक पहाड़ी इलाका सबको पता है भाई, घूमने जाते हैं वहाँ पे सर्दी ठंडी के, सॉरी गर्मी के मौसम में। यहाँ भी बारिश बहुत होती है, बारिश वहाँ भी अच्छी होती है, लेकिन साथ में बर्फ़ भी पड़ती है। जब ठंड ज़्यादा हो जाती है तब धूप में बैठना अच्छा लगता है। हमारे जो मकान होते हैं वो पत्थर या लकड़ी से बने होते हैं। भाई पहाड़ी इलाका है तो वहाँ पे पत्थर बड़ी आसानी से अवेलेबल होता है और लकड़ी भी वहाँ पे मिल जाती है जो पहाड़ों पे उगती है खास करके, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, जो छत होती है वो ढालू बनाई जाती है। क्यों? क्योंकि जब बर्फ़ गिरे तो ये जो ढालू छत से ये नीचे उतर जाए। और यहाँ पे जो अपना जो सुखाने के लिए जो चीज़ें होती हैं वो अपना छत पे लोग बाद में सुखा देते हैं गर्मियों के मौसम में, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, अगर इनको आप लोग डिटेल में अलग वीडियो में पढ़ा दूंगा, चिंता मत करो यार तुम लोग, ठीक है। या आपके पास बुक है, मुझे कमेंट सेक्शन में कर सकते हो कि आपको क्या चाहिए, क्या कंटेंट चाहिए। वीडियो के लिए आप बता सकते हो कि ये टॉपिक मुझे पढ़ना है, बताओ कमेंट में, वीडियो बनाई जाएगी फिर उसकी, है ना। चलो काशीराम, ये भी एक बच्चा है, वो कह रहा है कि मैं राजस्थान के एक गांव से आया हूँ, हमारे यहाँ बारिश बहुत ही कम होती है। भाई राजस्थान में बारिश बहुत कम होती है, सबको पता है। गर्मी खूब पड़ती है, रेगिस्तानी इलाका है भाई, क्योंकि हम लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं और घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं। इन दीवारों को मिट्टी से लीप और पोत कर सुंदर बनाया जाता है। देखो गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और यहाँ पे मोटी दीवारें बनाई जाती हैं मिट्टी की, क्योंकि मिट्टी क्या है भाई, लगभग लगभग कुचालक मान सकते हो उसको, या बहुत ही कम गर्म होती है, तो बाहर की जो गर्मी है वो मोटी दीवार से अंदर नहीं आने पाती, इसलिए मिट्टी का बनाते हैं। ऐसा नहीं है कि वहाँ पे ईंटें नहीं है, बन सकती हैं ईंटें, ठीक है। तो ये सब चीज़ें। दूसरी बात, कटीली झाड़ियों से बने होते हैं, क्योंकि वहाँ पे कटीली झाड़ियाँ ही होती हैं, तो कटीली झाड़ियों से बना सकते हैं भाई, और उनके पास कोई वो भी नहीं है। सुंदर लीप लीप पोत के वहाँ पे डिज़ाइन वगैरह बनाते हैं कि अच्छा देखिए मिट्टी, है ना। उसके अलावा भी जो लीप लीपना, जो गोबर से लीपने की जो बात हो रही थी वहाँ पे, वो इसलिए करते हैं क्योंकि गोबर में क्या है कि कीड़े मकोड़े वहाँ पर नहीं पहुँचते, चूने से पोत देते हैं। अगर जहाँ पे चूने की बात करेंगे तो चूने और गोबर की अगर बात करें तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर कीड़े मकोड़े इन दोनों चीज़ों से दूर रहते हैं, इसलिए यूज़ किया जाता है, ठीक।
सिकारा, सिकारा क्या है भाई? एक प्रकार की लकड़ी की नाव है, एक प्रकार की लकड़ी की नाव है। जम्मू कश्मीर के डल झील, जो जम्मू कश्मीर का डल झील है उसके आसपास के इलाकों में प्रयोग की जाती है। और वहाँ पर सिकारे की जो रेस है, मतलब सिकारे जो, जो सिकारा नाव है, इसकी रेस भी वहाँ पर करी जाती है। देखो यहाँ पे एक सिकारा नाव की जो एक फ़ोटो बनी है, ध्यान देंगे। ये क्या होता है, थोड़ी सी ओपन होती है और ऊपर से एक टेंट टाइप का बना होता है, अंदर से बहुत ही नक्काशी होती है यार, बहुत ही सुंदर दिखता है अंदर से। और जो पर्यटन जो बाहर से आते हैं अपने यहाँ पे, हम लोग अगर जाएँ यहाँ से, मैं तो यूपी में रहता हूँ खैर, तो ये वहाँ पे बहुत अच्छा लगता है देखने पे, ठीक है। चार चिनार, चार चिनार क्या है? लोकुट डल, ठीक है, अभी बात करते हैं। रूपलंक, बोट डल, ये दोनों जो है द्वीप हैं। चार, चार चिनार और रूपलंक जो दो द्वीप हैं, कहाँ पे हैं? डल झील के अंदर स्थित है। ये, ये चीज़ मैंने थोड़ा सी एक्स्ट्रा ऐड कर दी यहाँ पे, क्योंकि पूछ सकता है यार भाई, ज़्यादा गेन कर लोगे तो कोई दिक्कत थोड़ा ना हो जाएगी, है ना। तो डल झील में स्थित द्वीप हैं। चार चिनार होने, चार, सॉरी, चिनार के जो चार पेड़ होने के कारण इसका चार चिनार द्वीप नाम पड़ा है, ठीक है। द्वीप है उस पर चार चिनार के बड़े बड़े पेड़ हैं, इसलिए उसका नाम चार चिनार पड़ा गया। और यहाँ पर हाउस बोट भी चलते हैं, जो डल झील है उसमें हाउस बोट चलते हैं। अब हाउस बोट की खासियत क्या होती है भाई, पूरा का पूरा मकान ही आप नाव पे बना लेते हैं, ठीक है, और यहाँ सब इसी में रहते हैं हमेशा। तो ये चीज़ है, हाउस बोट यहाँ पे चलते हैं, कहाँ पे? डल झील में। इग्लू की बात करेंगे। इग्लू एक बर्फ़ का छोटा घर होता है जिसमें घुसने के लिए एक छोटा छेद होता है, ठीक है। यहाँ पे जो लोग रहते हैं उनके क्या बोलते हैं? एस्किमो बोलते हैं, उन लोगों को एस्किमो कहा जाता है। और जो पृथ्वी के उत्तरी हिस्से, यानी जो हमारी पृथ्वी का उत्तरी हिस्सा है, वहाँ पे आर्कटिक क्षेत्र हमेशा बर्फ़ ही गिरती है यार, धूप क्योंकि लगती नहीं है, छः छः महीने के दिन और रात होते हैं वहाँ पे, तो ये चीज़ें आर्कटिक क्षेत्र। यहाँ के जो मूल निवासी हैं इनको इनुइट कहा जाता है, इनुइट, समझ रहे हो ना, मूल निवासियों को इनुइट कहा जाता है। यहाँ ये भी थोड़ी सी मैंने एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ पे नोट कर ली है, ठीक। एक चीज़ और पेपर में पूछी गई है कि अब ये बर्फ़ का ही घर है तो यार ठंडी अंदर क्यों नहीं जा रही बाहर की, ठीक है। वो इसलिए नहीं जाती है क्योंकि जो बर्फ़ के, जो बर्फ़ होती है इनमें थोड़ी सी हवा होती है, बीच में गैप होता है, ठीक है। तो इस हवा के चक्कर में हवा क्या होती है, जो वायु होती है हमारी है उष्मा का कुचालक होती है, तो बाहर की जो ठंडक है वो अंदर नहीं जाने देती है, यही कारण है। चलिए ये हमारा बस लास्ट, लास्ट स्लाइड है, स्लाइड है ये। नाइनटीन चैप्टर की बात करेंगे, हमारे साथी जानवर, हमारे साथी जानवर की बात कर रहे हैं। तो जैसे वहाँ पे हम लोगों ने बात करी थी पेड़ पौधों के प्रति संवेदनशील बनाने की बात कर रहे थे, तो क्या कहा था, पेड़ पौधों को बच्चे एक, एक पेड़, एक पेड़ लगाएं, उसको पानी दें, वहाँ पे बात करी थी उनकी देखभाल करें। तो यहाँ पर भी अगर बच्चों को जानवरों के प्रति संवेदनशील बनाना है तो बच्चों की जानवरों की भावनाओं के बारे में चर्चा करने की आवश्यकता है। मतलब कि जानवरों को भाई पानी की आवश्यकता होती है, उनके रहने के लिए घर यानी कि जंगल की आवश्यकता होती है, है ना, जो कि आजकल पूरी तरह से मिटाए जा रहे हैं। कोई भी जानवर पर ध्यान नहीं दे रहा है, जिसको मन कर रहा है अपनी खुशी के लिए मारे जा रहा है, काटे जा रहा है, सब कुछ कर रहा है। तो क्या है भाई, संवेदनशील बनाओ उसको, बच्चों को, ठीक है। या तो मांस के लिए काट रहे हैं, या फिर ऐसे ही मज़े में उड़ा दे रहा है, कोई हिरन मार दे रहा है, कोई काला पीला हरा नीला सब कुछ काटे पीटे धरे दे रहे हैं। क्या मतलब है यार इन सब चीज़ों का। तो क्या है, संवेदनशील बनाओ बच्चों को, संवेदन सॉरी संवेदनशील, थोड़ा कहने में दिक्कत होने लगती है, ठीक है।
चलो आगे बढ़ते हैं। उनकी देखभाल करने को कहा जाए, वही चीज़ है ना, जैसे पेड़ की बात करें तो यहाँ पे जानवरों की बात। चैप्टर नंबर 21, तरह तरह के परिवार। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, देखो परिवार मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। एक तो होता है एकल परिवार, एक होता है संयुक्त परिवार। एकल परिवार में क्या होता है, माता पिता और उनके बच्चे, बस इतने ही लोग रहते हैं। संयुक्त परिवार में क्या होता है, माता पिता, दादा दादी, चाचा चाची, इनके बच्चे, चाचा चाची के बच्चे, तो ये काफ़ी बड़ी ज्वाइंट फैमिली जिसको बोलते हैं हम लोग हैं, तो ये संयुक्त परिवार होता है। इसके अलावा यदि कुछ बच्चे अपने परिवार के सदस्यों की आदतों जैसे कि नशीले मादक दवाओं की लत के बारे में बताना चाहते हैं तो ऐसे किस्तों पर बातचीत जो है बड़ी ही संवेदनशीलता से की जानी चाहिए। देखो यार, सभी के घर में तो ऐसा नहीं होता है कि सभी लोग अच्छे हों, तो किसी कुछ बच्चों के घर में माता पिता क्या है भाई, कोई नशा कर रहा है, कोई दारू पी रहा है, है ना, कोई बीड़ी पी रहा है, कोई तंबाकू खा रहा है, तो ये सब चीज़ें हैं। नशीले मादक पदार्थों की लत जो है इसके बारे में बच्चों से डिस्कस करना चाहिए बड़े आराम से यार, मतलब ऐसा नहीं है कि गलत तरीके से डिस्कस कर लें और बच्चे भी उस चीज़ों में लग जाएं। तो उसके नुकसान भी बताओ यार, हानिकारक प्रभावों की चर्चा कक्षा में होनी ज़रूरी है, ठीक है। अगर बच्चे अपने परिवार के बारे में बता रहे हैं कि मेरे परिवार में ऐसा दिक्कत है, तो उनकी बात को सुने, ठीक है, समझेंगे तभी तो यार बच्चे समझ पाएंगे वो चीज़। चलो ठीक है, तो ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो चुका है अभी।